हरिओम तत्सत। मित्रों, जिन लोगों को नील शुक्राणु या कमजोर शुक्राणु होने की वजह से संतान की उत्पत्ति नहीं हो पा रही है, ऐसे लोगों को यह प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इस प्रयोग से के करने से मित्रों आपकी संपूर्ण समस्याओं का समाधान हो जाएगा, शुक्राणुओं में वृद्धि भी हो जाएगी, शुक्राणु ताकतवर भी हो जाएंगे, वीर्य भी बढ़ जाएगा, वीर्य गाढ़ा भी हो जाएगा, उत्तेजना भी बढ़ जाएगी और सुपर स्तंभन शक्ति भी आ जाएगी। संपूर्ण समस्याओं का समाधान यदि आप प्राप्त करना चाहते हैं तो मित्रों सफ़ेद प्याज मिल जाने पर इसे कतई न छोड़ें। प्याज को तो हम सभी लोग जानते हैं, प्याज तामसिक होने के कारण मुख दूषक नाम इसका है। यह मुख में दुर, दुर्गंध उत्पन्न कर देता है, परंतु औषधीय रूप में यदि देखा जाए तो प्याज में भी तमाम से गुण पाए जाते हैं। मित्रों, हम यहाँ पर अन्य प्याज की बात न करते हुए हम यहाँ पर आपको सफ़ेद प्याज की विशेषताओं के बारे में बताने जा रहे हैं, जो बहुत ही ढूंढने से अब प्राप्त होता है, परंतु मिल जाता है। मित्रों, यदि कभी आपको कहीं पर मार्केट में, बाजार में सफ़ेद छिलके का सफ़ेद रंग का प्याज दिखाई दे जाए तो इसे आपको तुरंत ले लेना चाहिए। यह सुपर वीर्यवर्धक, सुपर शुक्राणुवर्धक और सुपर पौरुष शक्तिवर्धक भी है। काम शक्ति और उत्तेजना उत्पन्न करने में भी अत्यंत प्रभावशाली है। मैं आपको यहाँ पर एक दुर्लभ प्रयोग बताने जा रहा हूँ, जो कि सफ़ेद प्याज के माध्यम से बहुत ही सरलता और आसानी से कम लागत में बनाया जा सकता है, परंतु इसके प्रभावों का वर्णन करना संभव नहीं है। कम से कम 40 प्याज को ला करके एक मटके में रखकर ऊपर से एयर टाइट करते हुए किसी पॉलीथीन वगैरह से उसके मुंह को बंद करके जिस ज़मीन में गायें बांधी जाती हों उस ज़मीन में नीचे गड्ढा खोदकर गाड़ दें। फिर उस मटके को चार महीने के बाद निकाल करके उन प्याजों को निकाल कर रख लें। फिर प्रतिदिन एक एक प्याज सवेरे कुल्ला मंजन करके खाली पेट चबा चबा के खा लेना है। खूब आराम से एक घंटे तक कुछ भी नहीं खाना पीना है। मित्रों, यह प्रयोग 40 दिन करने के बाद एकदम से नील शुक्राणु वाला व्यक्ति भी संपूर्ण सक्षम शुक्राणुओं से सहित हो जाएगा।
और पौरुष में भी वृद्धि हो जाएगी। काम शक्ति और जबरदस्त उत्तेजना वर्धक भी है मित्रों, और आपकी संपूर्ण मनोकामना माँ शारदा की कृपा से अवश्य पूर्ण हो जाएगी और आपके सुंदर और स्वस्थ बलिष्ठ संतान की उत्पत्ति होगी। धन्यवाद।